हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैं बना रही हूँ Paneer ki bhurji. ये भुर्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत जल्दी से बन जाती है। कभी हम सोचते हैं कि यार कुछ ऐसी सब्ज़ी बनाई जाए जो बहुत जल्दी से बन जाए, तो हम इस Paneer bhurji को बना सकते हैं। ये बहुत टेस्टी भी लगती है और बहुत जल्दी से ही बन जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Paneer ki bhurji बनाना। Paneer ki bhurji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो paneer लिया था और दो medium size के प्याज लिए थे, दो medium size के टमाटो लिए थे, तीन चार हरी मिर्च ली थी, अदरक लिया था और लहसुन लिया था, उनको मैंने चॉप कर लिया है। तो सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। उसके बाद मैं इसमें तीन चार टेबल स्पून के करीब मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें वन टीस्पून जीरा डाल दूँगी। जीरा हमारा चटक जाए। उसके बाद जो मैंने अदरक और लहसुन चॉप करके रखा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया और इसको हमने हल्का सा फ्राई कर लेना है। अदरक और लहसुन हल्का सा फ्राई हो जाए उसके बाद मैं इसमें जो मैंने प्याज को चॉप करके रखा था वो इसमें ऐड कर दूँगी। और अब हमने प्याज को भून लेना है। प्याज को हमने पिंक होने तक भूनना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हमने इसको ओनली पिंक करना है। ये देखिए हमारा प्याज भुन चुका है। अब मैं इसमें जो मैंने टमाटो चॉप करके रखे थे वो डाल दिए हैं और अब हम टमाटर को भी प्याज के साथ दो तीन मिनट तक भून लेंगे और इसमें मैं हरी मिर्च भी ऐड कर दूँगी। और अब हम हरी मिर्च, प्याज और टमाटो को भून लेंगे दो तीन मिनट तक। दो तीन मिनट बाद मैं इसमें ऊपर से नमक ऐड कर दूँगी और इसको मिक्स कर लूँगी। नमक से जो हमारे टमाटर है ये गल जाएगा, इसलिए मैंने इसमें ऊपर से नमक डाल दिया। जितना भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक हमको चाहिए सब्जी में उतना हम डाल लेंगे। और इसके बाद इसको दो तीन मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे। और दो तीन मिनट बाद मैं इसमें मसाले ऐड कर दूँगी। मसालों में मैंने ऐड कर लिया धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये kashmiri laal mirch। Kashmiri laal mirch से सब्जी में बहुत अच्छा कलर आता है और सब्ज़ी दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है। और अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों को हमने दो तीन मिनट तक भून लेना है। दो तीन मिनट बाद भूनने के बाद मैंने उसमें paneer masala डाल दिया थोड़ा सा और ये kasuri methi डाल दी है। kasuri methi से सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और अब हम इनको आपस में मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट तक भून लेंगे। एक दो मिनट बाद भुनने के बाद मैंने जो paneer कोर के रखा था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी मसालों में और इनको मिक्स कर लूँगी। हमने paneer को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमारा paneer अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसको 10 मिनट तक ढक्कन लगा के लो फ्लेम में पकने के लिए छोड़ दूँगी और 10 मिनट बाद इसे हम चेक कर लेंगे। 10 मिनट बाद देखिए गाइस एक बार सब्जी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। इसको एक बार चला लेते हैं। ये देखिए सब्ज़ी बहुत अच्छे से पक गई है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे और सब्ज़ी को हम सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। ये देखिए गाइस, हमारी सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है। कितनी अच्छी लग रही है, कलर भी कितना अच्छा आया है इसमें। और ऊपर से हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे। ये देखिए गाइस, हमारी सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी है। पराठों के साथ तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो गाइस इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसको ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। Thank you.